पूरी की पूरी भारती जनता पार्टी सारा काम छोड़के आज उनके नेताओं के पास कोई काम नहीं है एक ही काम है अरविंद केजडिवाल को टार्गेट करो उनके खिलाप बोड़ो उनके खिलाप मोहीम छेड़ो जितनी कारवाईया जितनी कोशिसे हो सकती है करो तो कही न कहीं भारती जनता पार्टी ने आज एक संदेश पूरे देश को ये भी दिया है कि अगला 2024 का जो चुनाओ हिंदुस्तान में होने जा रहा है वो चुनाओ आम आदमी पार्टी वर्सिस भारती जनता पार्टी होगा आज की घटना से भाजपा की बौखलाहट से मोदी जी की बौखलाहट से ये भी साबित हो गया है कि 2024 का चुनाओ मोदी वर्सिस केजरिवाल होगा और ये बात मैं क्यों कह रहा हूँ क्योंकि जैसे ही दिल्ली और पंजाब से निकल कर अर्विंद केजरिवाल जी गुजरात पहुंशते हैं के दिल्ली का मोड़ल पंजाब का मोड़ल गुजरात में लाएंगे लगातार प्रधानमंत्री जी हमलावर हो जाते हैं उसके बाद जब उसपर केजरिवाल जी खुलासा करते हैं या फीक रेविडी तो तुमने अपने दोस्तों को बाट रखी है दस लाग करोड रुपए करजा माफ किया पांच लाग करोड रुपए टेक्स माफ किया तो वोने CBIED को काम पे लगाओ और मनीश से सौधिया पे CBIED और किस दिन कौन सी तारीख चुनी प्रियास तो बहुत दिन से था तारीख वो चुनी गई जब अमेरिका के अखबार में प्रमुख अखबार में पहले प्रिस्ट पर मनीश से सौधिया की फोटो के साथ केजरी वाल की और मनीश से सौधिया की सिच्छा करांती की खबर चपती है तो इन पूरी घटनाओं से कही न कहीं ये भी साबित होता है कि दरसल अगला जो चुना होगा दोहजार चौबिस का लोक सभा वो आम आदमी पार्टी वर्सेस भारती जनता पार्टी होगा मोदी वर्सेस केजरी वाल का चुना होगा और हम लड़ेंगे एक बात बहुत पस्त दोपार में भी बोला था फिर बोल रहा हूँ अब ना थो आपसे केजरी वाल रुकने वाले हैं और ना ही आपसे सिक्षा और स्वास्त का मॉडल रुकने वाला है हमारा काम नहीं रुकेगा आप बंद कीजे हमारे स्वास्त मंत्री को आप कारवाई कीजे सिक्षा मंत्री के उपर लेकिन दिल्ली का कोई काम रुकेगा नहीं एक अनपड़ों की जमात ने मैंने देखा सुबा से एक प्रापागंड़ा फैला रखा है कह रहे पेड नीओ च्छप गया पेड नीओ च्छप गया अरे भई उसी अखबार में निव यॉर्क टाइम्स में जहां मोदी जी के इतने दोस्त रहते हैं उसी अमेरिका में करोना के मिस मैनेज्मेंट की खबर चपी कि कितनी बुरी हालत मोदी जी की सरकार ने करोना के समय में देश की की जिससे लाखों लोगों की मौत हुई आप भी बेट छपआ लेते हैं अपनी तारीफे छपआ लेते हैं आपके पास कहां पैसे की कमी है केंद्र की सरकार है कई राजियों में सरकार है और अनपड़ों की जमात क्यों कह रहा हूँ जिस खलीज टाइम्स का ये जिक्र कर रहे है उसमें तो साफ़तोर पर लिखा है कि नियू यॉयॉक टाइम्स के सौजन से ये खबर छापी गई है तो जब वो आखबार ही लिख रहा है कि नियू यॉयॉक टाइम्स के सौजन से ये खबर छापी गई है तो उसमें फोटो भी वही रहेगी, लेंग्वेज भी वही रहेगी, लिखने वाला भी वही रहेगा जैसे आप अपने चैनल पे किसी दूसरे चैनल की वीडियो फुटेज चलाते हैं तो लिखते हैं उस चैनल का नाम की सौजन निसे इस चैनल के अब अगर ये अख़बार लिख रहा है करे नी नी बिग्यापने मतलब क्या है कि केजरी वाल के किसी अच्छे काम को देखना ये गांधी जी के बंदर हो जाते है केजरी वाल के काम के मामले में ना तो केजरीवाल का काम देखेंगे ना सुनेंगे ना कुछ बोलेंगे जैसे ही केजरीवाल के सरकार के सिख्षा के स्वास्त के कोई अच्छे काम की चर्चा होने लगती है तुरंत ये गांधी जी के बंदर हो जाते हैं ना हम अच्छा काम देखेंगे, ना अच्छा काम सुनेंगे, ना उस पर कुछ बोलेंगे, ये आलत हो जाती ही, गांधी जी के बंदर बन जाते हैं लोग, अरे गांधी जी के बंदर तो बुरा मत देखो, बुरा मत सुनो, बुरा मत कहो के लिए बने हुए थे, तुम तो कर मैं फिर यही दोहराना चाहता हूं साथ आठ घंटे से जाच चल रही है एक नहीं एक हजार जाच कराओ पहले भी भाजपाईयों आपने जाच कराई थी कई कई बार आपने जाच कराई थी मुझे याद है ऐसे ही चीक चीक के चिला चिला के कह रहे थे जब केजरिवाल के अर्विन केजरिवाल जी के दफ्तर पे चापे मारे थे आपने तब कहा था राजे इंदर कुमार का बहुत बड़ा घोटाला पकड़ लिया क्या हुआ साथ साल हो गए उस जाच का कोई जवाब देगा मनीश सी सौधिया जी के घर पे पहले भी आपने सीवियाई का चापा मारा क्या निकला उसमें कोई जवाब देगा 400 फाइलों की सुंगलू कमेटी ने जाच की बाद में क्लिंचिट दे दिया क्या निकला कोई बताएगा 40-40 विधाकों को पकड़ के जेल में डाला कोई कारवाई की उन पर कुछ साबित हो पाया कोट ने बरी किया और दिल्ली पुलिस को फटकार रगाई कई मामलों में इतनी दुर्भावना से कारवाई जो भारती जंता पाटी के साथ रहता है वो हरिश्चंद हो जाता है यदुरप्पा भरस्टाचार के मामले में निकाले गए फिर उनी को पाटी में ले लिया उनको संसदी बोर्ड में सामिल कर दिया रेड़ी ब्रदर्स के हजारो करोन के माइनिंग घोटाले का क्या हुआ यदुरप्पा के हजारो करोन के माइनिंग घोटाले का क्या हुआ किसको सजा हुई कौन जेल गया क्या हुआ ब्यापम घोटाले का जो हजारो करोन का घोटाला था क्या हुआ नीरो मोदी का मेहुल चोक्सी का जो 20,000 करोन लूट के भाग गया जिसको मोदी जी कहते हैं मेहुल भाई क्या हुआ नितिन संदेसरा का 6,000 करोन लूट के भाग गया बीजे मालिया 9,000 करोन लूट के भाग गया ललित मोदी 3,000 करोन लूट के भाग गया क्या हुआ हमने बताया कि करोना के सबै में कई संस्थाओं ने कई सरकारों ने tax माफ किया license fees माफ की हमने भी माफ किया बार बार भई सवाल आप पूछे जा रहे हूं आपने तो 10 laก करोड रुपए का करजा माफ किया 10 lager करोड रुपए का करजा उस पे हिसाब आप देते ने पांच लाग करोड रुपए का टेक्स माफ कर दिया उस पे आप हिसाब नहीं देते बताइए ना कितना कमिशन लिया उन लोगों से कितनी रिश्वत खाई दस लाग करोड रुपए राइट आफ करने की कितनी रिश्वत खाई पांच लाग करोड रुपए का टेक्स माफ करने की कितनी रिश्वत मिली भाजपा को मैं पूछना चाहता हूँ, बताइए आप, 42,000 करोड रुपए जिस कंपनी ने घोटा ला किया, DHFL ने, उससे 29 करोड रुपए BJP ने चंदा लिया, बताइए कितने BJP ने ताओं से EDCBI ने पूस्ताच की, बताइए, ABG शिप्याड ने 23,000 करोड रुपए का घोटा ला किया, मुकुल राय आपकी पार्टी में आजाए तो सार्दा घोटा ला खतम, हमिया हेमन्त विश्व सर्मा आजाए आपकी पार्टी में तो घोटा ला खतम, आप बताइए, शराब का मुद्धा आप उठा रहे हैं, गुजरात ने जहरीली शराब का, नकली शराब का, दस हजार करोड रुपए का धंदा होता है अरसाल, आप बताइए, कितने पे करवाई हुई, मैं पूछ रहा हूँ आप से, आप बताइए, देश को जवाब दीजे, कितने बीजे पीनेताओं को आपने जेल में भेजा, कितने लोगों पे आपने करवाई की, तो इसलिए, सिर्फ केजरिवाल को टारगेट करना है, आम आदमी पार्टी को टारगेट करना है, आप कीजी आप स्वतंत रहें, लेकिन पूरा देश इस बात को देख रहा है, दुनिया को नंबर वन बनाने का मिशन केजरिवाल जी ने शुरू कर दिया है और वो मिशन अब रुकेगा नहीं इन कारवाईयों से आपको जितनी कारवाई करनी है कीजिए हम अपने उस मिशन का विस्तार कर रहे हैं पूरे देश में फैल रहा केजरिवाल जी की बढ़ती लोग प्रियता को आप रोक नहीं पाएंगे मोदी जी आप जो भी चाहे कारवाई कर लिए मुझे इतनी बात कहनी थी आपका कोई प्रस लो जी पूछे क्या घोटाला हुआ है आप बताईए ना क्या घोटाला हुआ है घोटाला हुआ है कहां हुआ है स्विस बैंग में तीन मुना काला धन बढ़ गया घोटाला हुआ कहां गया कोई जाज कोई कारवाई मैं पूस्तो रहा हूँ आप से 42,000 करोर जिस दिये चेफिल ने घोटाला किया उसने 29 करोर बीजेपी को चंदा दिया है कोई जवाब है इनके पास खाली मूँ से बोलने से घोटाला हुआ है अरे ये तो वो पार्टी है कमिशन की बात कर रहे थे आज मैं सुन रहा था बाजपाईयों को जिनका रास्टी अद्ध्यक्ष रक्षा सौदे में कमिशन लेते हुए कैमरे पे पकड़ा गया किसी और प्रमान की ज़रुवत ही नहीं है रक्षा सौदे में दलाली खाते हुए पकड़ा गया जिनके केंद्री मंत्री कहते हैं पैसा खुदा तो नहीं खुदा से कम नहीं वो लोग आज उबदेश दे रहे हैं मैं देख रहा हूँ मैं तो कह रहा हूँ कि CBI की जाज का स्वागत किया हम लोगों ने आप कराईए जाज जैसे पिछले तमाम मामलों में कुछ नहीं निकला ऐसे ही मनिस सौदिया और सते इंजाइन जी के मामले में भी कुछ नहीं निकलेगा यह तह है और इन कारवाईयों के प्रडूसर और डारेक्टर दोनों हमारे आधर्णी नरेंद्र मोदी जी है वो प्रडूसर डारेक्टर उनको सामने आना चाहिए पीठ पीछे से कारवाई ना करें सामने आके लड़ें चुनाओं में लड़ें ठीक है जीतार होती है आप इतना क्या बॉखला गए गुजरात पहुंचने से केजरिवाल जी के कि आप रोज कारवाई रोज छापा रोज सब कुछ सुरू कर देते हैं हमारे उपर तो पहली बार नहीं ने बहुत बार कारवाई की है सैक्लो बार की है ये फिर कर रहे हैं और जितनी बार ये कारवाई करते हैं उतनी बार आम आदमी पार्टी और मजबूती से सामने आती है जितनी बार ये कारवाई करते हैं उतनी बार देश की जनता में आम आदमी पार्टी की केजरिवाल जी की लोगप्रियता और बढ़ती है क्यों उसकी वज़ा समझ दीजे क्योंकि जब आप अनाफशनाप आरोप लगाके जूटे बेबुनियाद आरोप लगाके एक आदमी को परिशान करेंगे तो इस बात को लोग अच्छा नहीं मानते आपके पास एजेंसियां हैं आपके जुरिवाल को परिशान कर सकते हैं लेकिन सच को आप जुटला नहीं सकते हैं धन्यवाद